इस फॉल्लविंग इन डिसेंडिंग ओडर में हम लार्जेस्ट टु स्मॉलेस्ट बड़े से चोटा अरेंज करते हैं सबसे पहले हमें पी क्यू आर और एस को नंबर्ज में कनवर्ट करना पड़ेगा यहां पर मैंने लिख दिये हैं कनवर्ट करने के बाद कौन सा नंबर आ आरेंज करना है तो ओप्शन सी एस क्यू पी आर इस जी करेंट ऑप्शन नेक्स्ट क्वेस्ट इफ एक्स इज़ दिजिट नमबर दिन फाइंड एक्स उसिंग गिवन क्लूज तो अब हमें इन क्लूज से फाइंड करना है की एक्स कौन सा नंबर है दसम आफ ओल डिजिट इस सेवेंटीन अब यह ओप्शन ए बी सी और डी चारो जो उप्शन है उनका सम करेंगे हम हरे एक डिजिट का तो सेवेंटीन आंसर आएगा तो निक्स्ट क्लू पर आते है हम अब दसम ओफ दिजिट एट टेंज और हंडिज प्लेस इस दिजिट एट थाउजंड प्लेस निक्स्ट क्लू दा टेंज एट टेंच प्लेस पर जो बिजिट है उनको अगर हम आड करेंगे तो थाउजंड प्लेस वाली डिजिट आइड यह एप्शन था इप्शन बी और रिच्य फोड नेक्स्ट क्लू दा डिजिट आट टंस उन प्लेस इस इस बंड लिस देगीट at thousand place जो digit है one place पे वो one less है thousand place से तो ये भी और सी दोनों में ही हो रहा है next clue the digit at 10th place is twice at the digit at 100th place तो 100th place पे जो digit है उसका अगर हम twice करेंगे तो 10th place वाली digit आएगी तो ये option C में ही हो रहा है अब हम एक बार last clue चेक कर लेते हैं the digit at 100th place is 2 तो option C में ही 100th place पे तो ही है तो option C is the correct option next question if 2 more beads are added at 1000th place 3 beads are taken away from 100th place and 10th place each two more beads are added at one place and then number name of new number formed by on abeqas is dash सबसे पहले हम abeqas पी नंबर शो हो रहा है वह मैं आपको बताती हूं 3694 की वह आपको यहां पे लिखा हुआ दिख रहा होगा अब हमें सबसे पहले 2 more beads are added at the 1000th place 1000th place में 3 है उसमें प्लस 2 करेंगे तो आएगा 5 तो 5 होगा 1000th place उसके बाद 6 3 beads are taken away from 110th place तो 6 में से माइनस 3 करेंगे 3 बचा और 9 में से माइनस 3 करेंगे 6 बचा 2 more beads are added at one's place one's place प्लस पाइड करेंगे 2 beads 4 plus 2 6 so the new number is 5366 और इसका number नेम हमें option B में दे रखा है so option B is the correct option next question on the basis of the given figure select the correct option so सबसे पहले हम इस ये जो box है इसके अंदर किते figure किते shapes है वो find करते है तो इसके अंदर total 20 shapes है तो option B और option D नहीं होगा अब option A और C पे अब देखना है कि इन दोनों में से कौन सा correct है तो अब option A 7 by 20 of total shapes are squares अब स्क्वेर्स किते है 1 2 3 4 5 5 squares है बत यहां पे तो 7 दे रखा है तो option A नहीं होगा अब option C में दे रखा है 5 by 20 of total shapes are circles अब circles किते है 1 2 3 4 5 circle 5 है तो option C is the correct option next question six friends went for shopping they bought the following items six friends गई शॉपिंग पर उन्होंने following items तो अब हम सबसे पहले find कर लेते कि किसने total किते रुपी spend करें तो चवी ने 1425 spend करें विजय ने 1400 spend करें सनव ने 1335 spend करें अंकिता ने 1350 spend करें सुहाना ने 1350 spend करें और सम्राथ ने 1245 spend करें now on the basis of the given information fill in the blanks अब हमें इन blanks में find करना है कि क्या एगा first a spend rupees 1350 on shopping तो 1350 spend करें अंकिता ने तो एक ही जगे पर अंकिता आएगा तो option a और b ही होंगे option c और d नहीं होंगे उसके बाद अब हम second वाले पर आता है b spend the least amount least amount सम्राथ ने spend करें और सम्राथ option b में ही दे रखा है और अब थर्ड वाला डाश spend the most amount सम्राथ अबसे जादा अमाउंट चावी ने spend करें सो option b is the correct option so friends ये धा मेरा आज का वीडियो अगर आपको ये वीडियो यूसफुल लगे तो इस वीडियो को लाइक करें इस वीडियो को अपने फ्रेंच को जाट शेयर करें मेरे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस के अनर नाम भूलें and best of luck for your level 2 exam बाइए